सही अंग्रेजी लिखना और पढ़ना सीखें बिल्कुल शुरुआत से, बिल्कुल ज़ीरो लेवल से यहाँ पर सही अंग्रेजी लिखना और पढ़ना कैसे सीखें, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर कोई भी स्पेलिंग आप लिखते हैं या फिर आप इंग्लिश को पढ़ते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी क्या होता है, प्रोनाउंसिएशन, जो लेटर्स है उनका, उन अक्षरों का उच्चारण बहुत ज़रूरी होता है। जितने भी इंग्लिश के लेटर्स हैं उनका उच्चारण तो बिल्कुल बेसिक लेवल से, बिल्कुल ज़ीरो लेवल से, जिनको बिल्कुल भी पढ़ना और लिखना नहीं आ रहा है तो उनके लिए यहाँ पर सारे के सारे उच्चारण, क्या उच्चारण, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, जो 26 लेटर्स होते हैं इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स होते हैं, इनका उच्चारण सीखना होगा। सबसे पहली शुरुआत यहाँ से आपको करनी होगी। बिल्कुल शुरू से सीख रहे हैं तो लेटर्स का उच्चारण बहुत ज़रूरी है आना। तो यहाँ पर सभी लेटर्स का मैं उच्चारण बताऊंगी, बाद में हम देखेंगे किस तरीके से स्पेलिंग्स में ये लेटर्स आते हैं और हम कैसे प्रोनाउंस करते हैं, उनको पढ़ते हैं, क्या उनका साउंड आता है। तो चलिए एक एक करके हम सभी लेटर्स का साउंड देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले लेटर ए आ जाता है। क्या आ जाता है? लेटर ए। जैसे ए ई आई ओ यू, ये जो लेटर्स होते हैं ये वाउल लेटर्स होते हैं। इनका साउंड, इनका उच्चारण एक नहीं होता है, हम अलग-अलग तरह से इनको प्रोनाउंस करते हैं, इनका प्रोनाउंसिएशन अलग-अलग होता है। तो क्या-क्या होता है वो सभी मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले वाउल लेटर ए का उच्चारण आप देखें। ए का जो उच्चारण होता है वो अ होता है, आ होता है, अ के रूप में होता है, कहीं ए और कहीं ए करके इसको प्रोनाउंस करते हैं और ए करके भी इसका उच्चारण होता है। तो इतने सारे लेटर ए के प्रोनाउंसिएशन होते हैं, लेटर ए के साउंड होते हैं। तो स्पेलिंग्स में भी हम देखेंगे और यहाँ पर ए के जितने भी रूल्स बनते हैं, ए लेटर के, वाउल लेटर ए के उच्चारण के नियम हैं। तो मैंने रूल्स वाली क्लासेस में आपको इसके जितने भी रूल बनते हैं वो सारे रूल बताए हैं। अगर वो रूल्स नहीं देखे हैं, हर एक लेटर का मैंने रूल बताए हैं जिनके रूल बनते हैं, तो इस वीडियो के लास्ट में आपको वो रूल्स वाली क्लास भी मिल जाएगी, उसको देखकर आप रूल्स को भी सीख सकते हैं। तो चलिए अभी साउंड्स को देख लेते हैं, हम उच्चारण देख लेते हैं। तो ये सभी हो गए ए के उच्चारण। फिर देखें बी, ये ए क्या हो गया, एक वाउल लेटर हो गया। फिर बी हो गया जो कि एक कॉन्सोनेंट है, एक व्यंजन है। बी का सिंपली ब साउंड होता है। क्या होता है? ब साउंड। फिर देखिए सी, सी को हम स भी प्रोनाउंस करते हैं, सी को हम क भी प्रोनाउंस करते हैं। तो सी का स और क प्रोनाउंसिएशन का रूल है जो कि मैंने लास्ट में आपको जो रूल्स वाली क्लास थी उसमें बताया है। नहीं, अगर आपने वो रूल्स सीखे हैं तो इसके लास्ट में आप सीख लें, ठीक है, वो वाली क्लास आपको मिल जाएगी। फिर देखिए डी को, तो यहाँ पर भी मैं क्लियर कर दूंगी। फिर देखिए यहाँ पर डी का उच्चारण द और ड दोनों ही होता है, डी का उच्चारण द और ड। फिर देखिए ई का, ई भी यहाँ पर एक वाउल लेटर है। क्या है? वाउल लेटर। ई का उच्चारण छोटी ई के रूप में, बड़ी ई के रूप में, ए के रूप में होता है, ये ई का उच्चारण है। फिर आगे एफ आ गया, एफ का उच्चारण फ के रूप में होगा। क्या होगा? फ के रूप में। फिर जी को हम ग और ज पढ़ते हैं। कब पढ़ते हैं ये मैंने रूल्स में बताया है, और अगर रूल्स नहीं देखे हैं तो इसके, इसमें भी मैं आपको क्लियर कर दूंगी। चलिए यहाँ पर हमने A B C D E F G इन सभी लेटर्स का जो उच्चारण है, ये सभी इनके उच्चारण हैं, इनको हम देखा, इनको हमने देखा, इनका साउंड हमने देखा। नेक्स्ट देखें एच, एच का उच्चारण ह होता है, इजी है ह उच्चारण। आई का उच्चारण आई छोटी के रूप में आई और अ, ये इतने सारे उच्चारण होते हैं। तो कन्फ्यूज़न, ये एक वाउल लेटर है, स्वर है, ठीक है, तो कन्फ्यूज़न रहता है। कॉन्सोनेंट्स में ज़्यादा नहीं रहता, कॉन्सोनेंट्स का एक या दो साउंड होता है, लेकिन आपको परेशानी रहती है जो वाउल लेटर्स होते हैं ना, उनको प्रोनाउंस करने में, उनके उच्चारण में, उनके, अ, उनको पढ़ने में। तो रूल्स के साथ भी पढ़ लें और प्रैक्टिस क्लास भी दी है, उन प्रैक्टिस क्लास में भी आप सीख सकते हैं। बहुत सारे स्पेलिंग्स दिए विद हिंदी मीनिंग, हिंदी मीनिंग के साथ, तो उनको सीख सकते हैं। फिर देखिए जे का, जे कॉन्सोनेंट ज उच्चारण हो गया। के को सिंपली हमने क प्रोनाउंस कर दिया, एल को हमने ल प्रोनाउंस कर दिया, एम को हमने म प्रोनाउंस कर दिया, एन को हमने न प्रोनाउंस कर दिया। एक एक इनका उच्चारण है, ठीक है, ये कॉन्सोनेंट्स है। यहाँ पर आई है थोड़ा जिसके उच्चारण काफ़ी सारे हैं। अब यहाँ पर देखिए लेटर ओ, लेटर ओ क्या है? ये भी एक वाउल लेटर है। क्या है? वाउल लेटर। ओ को ओ पढ़ेंगे, अ पढ़ेंगे और अ करके भी इसका उच्चारण होगा। फिर नेक्स्ट देखिए आप पी जो कि कॉन्सोनेंट है, यहाँ पर पी को प पढ़ेंगे, क्यू का उच्चारण क्व होगा, आधा क और व। फिर र यानी आर का उच्चारण र हो जाएगा। एस जो है ना, इसको स भी पढ़ेंगे, आधे स के रूप में भी पढ़ेंगे, ठीक है, और श के रूप में भी पढ़ेंगे। श के रूप में एस के बाद में एच आ जाएगा, तो वहां पर हम एस को श पढ़ेंगे। टी का उच्चारण देखें, यहाँ पर टी को ट और त दोनों तरीके से प्रोनाउंस करते हैं। हम ट प्रोनाउंस करेंगे इंग्लिश के स्पेलिंग्स में, और जो हिंदी के नाम होंगे वहाँ पर हम टी को त प्रोनाउंस करेंगे, त के रूप में। फिर यू देखें, अब यू भी क्या है? एक वाउल लेटर है, ये भी स्वर है। यू को यहाँ पर यू के रूप में, यहाँ पर यू कर लें, इसको यू के रूप में प्रोनाउंस करते हैं और छोटे ऊ के रूप में, अ के रूप में, यू के रूप में प्रोनाउंस करते हैं, यू और छोटे ऊ के रूप में ऊ करके और अ करके इसका प्रोनाउंसिएशन उच्चारण होता है। तो ये भी एक वाउल लेटर हो गया। हम स्पेलिंग्स में देखेंगे उच्चारण और भी डिटेल में। फिर यहाँ पर वी का उच्चारण देखें, व होगा। क्या होगा? व होगा। डब्लू का उच्चारण भी व होगा।
आप इनमें फ़र्क कैसे समझेंगे? जब आप प्रोनाउंस करेंगे ना स्पेलिंग्स को, वी वाली स्पेलिंग को और डब्ल्यू वाली स्पेलिंग को प्रोनाउंस करेंगे तो प्रोनाउंसिएशन में, उच्चारण में अंतर आ जाएगा। ये सिंपल सा व बोला जा रहा है, इसको हम व के रूप में बोलते हैं, व, और ये व के रूप में। फिर देखें एक्स को, एक्स जो है ना इसको हम ज के रूप में, ये नहीं है, ज के रूप में और एक्स के रूप में, आधा क और स के रूप में ये साउंड हो जाएगा इस एक्स का। तो इसको प्रोनाउंस करके देख लें, साउंड क्लियर हो जाएगा। फिर देखें वाई को य, ई और ई के रूप में हम प्रोनाउंस करेंगे। ये जो वाई लेटर होता है ये कॉन्सोनेंट्स में भी आता है और वाउल्स में भी आ जाता है, तो कॉन्सोनेंट्स में भी आएगा और वाउल में भी आएगा। अब कैसे आएगा हम स्पेलिंग्स के साथ देखेंगे। फिर Z जो लास्ट है इसका साउंड ज है करके है, क्या है, ज। तो यहाँ पर एक एक लेटर का आपको जो साउंड है, जो उच्चारण है वो क्लियर होना चाहिए। जब वो साउंड क्लियर हो जाएगा ना तो उसके बाद आप इजीली इंग्लिश को पढ़ पाएंगे और लिख पाएंगे। तो रूल्स में क्या है, काफ़ी सारे एक्सेप्शंस भी है, अपवाद भी है, कई सारे स्पेलिंग्स जो है रूल को फॉलो भी नहीं करती है। चलिए अब यहाँ पर देखें वाउल जो है स्वर है, मैंने बताया ए ई आई ओ यू, ये पांचों वाउल हो गए, पांच हो गए। फिर देखिए कॉन्सोनेंट्स यानी कि व्यंजन, बाकी जो बच जाते हैं वो 21 जो लेटर्स होते हैं बाकी बचे हुए सभी कॉन्सोनेंट्स में आ जाते हैं, व्यंजन में आ जाते हैं। अब हम डिटेल में एक एक करके जो लेटर्स पढ़े उनकी स्पेलिंग्स के साथ देखने वाले हैं उनका साउंड। सबसे पहले ए के उच्चारण देखें। ए को जैसे मैंने अ बताया सबसे पहले, तो अ जैसे अबाउट में, अलर्ट में, यहाँ पर हम ए को अ प्रोनाउंस कर रहे हैं। आ का साउंड देखें, आ यानी ए का साउंड आ तो आफ्टर हो गया, कार्ट हो गया। यहाँ पर जो है ये स्टार्टिंग में ए आ रहा है, यहाँ पर ए आ रहा है, यहाँ पर हम ए को आ प्रोनाउंस कर रहे हैं। तो अगर डिटेल में आपको जानना है कि इसके रूल्स भी कितने बनते हैं, कौन-कौन से रूल्स होते हैं, किस तरीके से हमको वो रूल फॉलो करने हैं, तो इस क्लास के लास्ट में आप डिटेल में देख सकते हैं रूल्स वाली क्लास को भी, जहां पर मैंने एक एक कंप्लीट रूल्स बताए हैं विद प्रैक्टिस के साथ। मतलब कुछ स्पेलिंग्स होगी, हिंदी में मीन भी होगा, उन सभी के साथ मैंने एक का डिटेल में वहाँ पर क्लास दी है। अगर आप बारीकी से डिटेल में रूल्स को जानना चाहते हैं ए के अलग-अलग तरीके से, सारे कंबाइंड रूल्स भी बताएं ए के और अलग-अलग क्लासेस में भी ए के रूल्स बताएं, तो इस क्लास के लास्ट में आप रूल्स वाली क्लास को भी देख सकते हैं, रूल्स भी सीख सकते हैं। अब यहाँ पर देखें अ के रूप में ए का उच्चारण, अ के रूप में जैसे ऑसम हो गया, यहाँ पर ए को अ पढ़ा जा रहा है। जैसे ये टॉल हो गया, यहाँ पर भी ए को अ पढ़ा जा रहा है। नेक्स्ट देखिए ए के रूप में इसका उच्चारण, जैसे पेल हो गया, एसिड हो गया, तो यहाँ पर ए के रूप में हम प्रोनाउंस कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखें ये ए के रूप में उच्चारण, जैसे इसको हम कैन पढ़ेंगे और इसको एंग्री पढ़ेंगे। यहाँ पर ए को ए करके प्रोनाउंस कर रहे हैं। अब इसको आप केन नहीं पढ़ सकते, कैन पढ़ेंगे। इसको एंग्री नहीं पढ़ सकते, एंग्री पढ़ेंगे। तो प्रोनाउंसिएशन का ध्यान रखें। फिर यहाँ पर देखें ए को ए के रूप में प्रोनाउंस करेंगे तो इसका जो है एक पेयर बनेगा, ए के साथ आर ई कंबाइंड रहेगा, ये दोनों लेटर्स होंगे तो इस तरीके से ए करके आप प्रोनाउंस कर सकते हैं। जैसे केयर हो गया और शेयर हो गया, यहाँ पर ए आर ई का एक पेयर बन रहा है। तो इस तरीके से ये रूल्स वाली क्लासेस में मैंने आपको बारीकी से बताया है। ये हो गए ए के उच्चारण। फिर देखें बी का सिंपली ब उच्चारण, एक उच्चारण है, इसका एक ही साउंड है, इजी है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए बैट, बग और बोर्ड। तो यहाँ पर बी यानी कि ब इसको प्रोनाउंस किया। फिर देखें सी, सी को स और क, स और क किया है। अगर सी के बाद में लेटर आई आ जाए, ई आ जाए, वाई आ जाएगा ना, तो वहाँ पर तो हम सी को स पढ़ देंगे। अगर सी के बाद में ये लेटर्स नहीं आएंगे वहाँ पर हम क पढ़ेंगे। और भी इसको डिटेल से मैंने बताया है कि कौन-कौन से लेटर्स आने चाहिए जहाँ पर हम सी को क पढ़ते हैं, तो आप रूल्स वाली क्लास में जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखें face, cell, circle, cycle, cinema, तो इन सभी में सी को हम स पढ़ रहे हैं क्योंकि सी के बाद में या तो आई है या वाई है या ई है, ये लेटर्स है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ई है, यहाँ पर भी ई है, सर्कल में आई है, साइकिल में वाई है, सिनेमा में आई है। बाकी सभी में हमने सी को क पढ़ा, जैसे कार, कैमल, कोल और काउ। तो यहाँ पर सी को क पढ़ा। तो इस तरीके से ध्यान रखें सी के, सी का जो साउंड है उसका। फिर देखिए डी को ड और द के रूप में, ये जो द है ना ये हम हिंदी के नामों में पढ़ेंगे, जैसे दिशा और दीपा, यहाँ पर हम दिशा और दीपा तो नहीं पढ़ेंगे, हिंदी के नामों में आप डी के लिए द प्रोनाउंस करेंगे हिंदी में, बाकी इंग्लिश में ड, जैसे डल, डक, डांस और डिप, यहाँ पर डी जो है ना इसको ड प्रोनाउंस किया जा रहा है, हिंदी के नामों में द प्रोनाउंस करेंगे। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं ई। ई लेटर का उच्चारण देखेंगे। ई क्या है, ये भी वाउ लेटर है, ठीक है। अब इसको ई के रूप में देखिए, की हो गया, ई के रूप में की पढ़ा, ठीक है। और यहाँ पर इंग्लिश पढ़ा, इंग्लिश पढ़ा, ये ई के रूप में पढ़ा। यहाँ पर देखें ये बड़ी ई के रूप में, ये तो छोटी ई, यहाँ पर he, she, we, me, meal, heel, तो इन सभी का जो साउंड है ई जो है ना वो यहाँ बड़ी ई के रूप में पढ़ा जा रहा है, इस ई के रूप में। अब लास्ट देखें ए के रूप में, ए के रूप में भी पढ़ेंगे इन स्पेलिंग्स में, जैसे एग में पढ़ा, एग में पढ़ा और एलिफेंट में पढ़ा और एंट्री में पढ़ा। यहाँ पर एलिफेंट या एंट्री नहीं पढ़ रहे हैं हम, एलिफेंट बोले और ए लिख दे, नहीं, यहाँ पर ई आ रहा है, ठीक है, पढ़ तो ए रहे हैं और आ रहा ई है, तो ये भी साउंड है ई का। तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, साउंड्स को आप क्लियर कर सकते हैं, उच्चारण को आप समझ सकते हैं। अब देखें एफ, एफ में फ पढ़ेंगे, एफ को सिंपली फ पढ़ा जा रहा है, एक साउंड है, फैन, फिग, फिश और फोर, यहाँ पर कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए नेक्स्ट हम जी का साउंड देख लें। जी को ग और ज पढ़ेंगे, इसमें भी ध्यान रखना है ज जब पढ़ेंगे जब जी के बाद में आई ई वाई आ जाए, ये लेटर्स आ जाएंगे तो। बाकी हम जी को ग पढ़ रहे हैं, इसको मैंने डिटेल में भी बताया है और काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स भी दिए हैं हिंदी मीनिंग के साथ, उसको भी जाकर आप देख सकते हैं रूल्स वाले क्लासेस में। यहाँ पर देखिए गन, गर्ल और गॉट, तो यहाँ पर हमने जी को, इसको गोट पढ़े हैं, ठीक है, गॉट नहीं गोट पढ़ेंगे। गन, गर्ल और गोट, तो यहाँ पर हम जी को ग पढ़ रहे हैं। चलिए अब यहाँ पर देखें जी के बाद में या तो आई है या ई है या वाई है। देखें ई है, ई है, ई है, यहाँ पर वाई है, तो हम जी को ज पढ़ रहे हैं। डेंजर, जिंजर, पेज और जिम, यहाँ पर भी आई है, ठीक है, तो यहाँ पर हमने जी को ज प्रोनाउंस किया। क्लियर है? तो जी को कब ग पढ़ेंगे, ज पढ़ेंगे, ये भी मैंने बता दिया साथ ही साथ, और इसका जी का साउंड दो है, ग और ज पढ़ेंगे। अब देखें एच का साउंड ह करके है, एच को ह पढ़ेंगे, सिंपली ह एक साउंड है, हॉट, हैट और हिल, तो इस तरीके से एच का एक साउंड है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए कोई कंफ्यूजन नहीं है इसमें। अब आई देख लें, आई जो है वाउ लेटर है, इसमें कंफ्यूजन रहेगा क्योंकि इसके काफ़ी सारे साउंड है। आई के रूप में पढ़ा सबसे पहले तो आयरन, टाइनी, टाइनी आई हो रहा है, आयरन, टाइनी, यहाँ पर भी आई है। यहाँ पर देखिए ई के रूप में, ठीक है, तो इसके भी रूल्स मैंने बताए हैं, ठीक है, डिटेल में बारीकी से, उनको भी जा, जाकर देखकर सीख सकते हैं। ये देखिए बिन, पिन, स्किन, तो यहाँ पर ई को ई पढ़ा। कब पढ़ते हैं तो जो भी रूल्स बनते हैं वो रूल्स में मैंने बताया है। अब यहाँ पर देखिए आई के रूप में, आई को हम आई के रूप में भी पढ़ते हैं, जैसे फायर, वायर, एक्सपायर, तो यहाँ पर देखेंगे I R E का कॉम्बिनेशन रहेगा। आई के बाद में आपको आर ई मिलेगा, वहाँ पर हम आई करके पढ़ेंगे आई को। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर अ भी पढ़ते हैं, ठीक है, आई को अ भी पढ़ते हैं, ये आई के साथ आर होगा, ये कॉम्बिनेशन रहेगा, तो वहाँ पर हम आई है ना, इसको अ पढ़ेंगे, इसके बगल में आर होगा। जैसे शर्ट और गर्ल में आप देख सकते हैं, शर्ट और गर्ल में आई के बाद में आर है, तो यहाँ पर हमने आई को अ प्रोनाउंस किया है। फिर देखें ज, ज एक कॉन्सोनेंट लेटर्स लेटर है और इसका उच्चारण ज है, जैसे जार, जग और जूस, सिंपल है, इजी है, एक ही साउंड है इसका। के का उच्चारण भी एक क हो गया क्योंकि ये भी क्या एक कॉन्सोनेंट है। काइट क्या हो गया, काइट हो गया, यहाँ पर कीप हो गया, एक साउंड है, कोई कंफ्यूजन नहीं। एल का साउंड भी एक है, ल है, लॉन्ग, लेस और लाइट, तो यहाँ पर भी इजी है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए एल का साउंड ल। एम का साउंड म हो गया, एक ही साउंड है, मिल्क, माउस और मैप, ठीक है, इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए ज़्यादा कंफ्यूजन और ज़्यादा डिफ़िकल्टी, ज़्यादा परेशानी रहती है जो वाउल लेटर्स है ना, उनको प्रोनाउंस करने में, उनको लिखने में, तो उनको मैंने बहुत बारीकी से डिटेल में आपको प्रैक्टिस के साथ बताया, कुछ रूल्स के साथ भी बताया, उनको जाकर फॉलो करें, देखें और सीखें।
यहाँ पर देखिए एन को न प्रोनाउंस किया है, नेट, नोज और नेम, नेट, नोज और नेम, ठीक है, न साउंड है। अब यहाँ पर ओ पर आ जाए, ओ क्या है, ये एक वाउल लेटर है, तो इसका साउंड देखें अलग अलग है। तो सबसे पहले तो ओ के रूप में गो, सो, ओनली, तो यहाँ पर ओ के रूप में हमने सिंपली ओ को प्रोनाउंस किया। अब यहाँ पर देखिए आ के रूप में भी, जैसे कॉट, स्टॉप यहाँ पर हो गया, यहाँ पर सॉन्ग, ऑरेंज। अब इसको हम कोट, स्टॉप, सॉन्ग, ऑरेंज इस तरीके से ओ करके प्रोनाउंस नहीं कर सकते हैं, हम इसको आ करके प्रोनाउंस कर रहे हैं, ठीक है। अब इसको, इसको कोट नहीं पढ़ सकते, इसको कॉट पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? कॉट। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखिए अ का अ साउंड, ठीक है, ओ का क्या, अ साउंड। कम आयरन सन, तो यहाँ पर जो है ओ को अ करके प्रोनाउंस कर रहे हैं, तो ओ का साउंड अ भी होता है। तो इतने सारे इसके प्रोनाउंसिएशन है, प्रैक्टिस के साथ मैंने और डिटेल में बताया है। तो यहाँ पर सिंगल सिंगल जो लेटर्स है उनका प्रोनाउंसिएशन आप पहले सीखें बिल्कुल स्टार्टिंग लेवल से। फिर देखिए पी को प प्रोनाउंस करेंगे, पिग, पाइप और पैट, सिंपली कॉन्सोनेंट है इसलिए पी का साउंड प। क्व, क्यू का साउंड क हो गया, एक साउंड है। Queen, question, quiz, queen, question, quiz, क्व साउंड। फिर आर का सिंपली र साउंड है, रेट, रोज और रिंग एक साउंड है क्योंकि कॉन्सोनेंट है, आर को र पढ़ेंगे। फिर देखें एस का साउंड, एस को स, सन और सिप, ये तो स पढ़ दिया, श पढ़ेंगे अगर एस के साथ में एच लगा रहेगा, एस के साथ में एच, ठीक है। शिप और शर्ट, जैसे इसमें एस के साथ एच है तो वहाँ पर हम श पढ़ देंगे। अगर एस के बगल में एक कॉन्सोनेंट रहेगा ना तो वहाँ पर आधे स के रूप में हम इस एस को पढ़ेंगे। स्पून, स्कूल, स्किप ऐसे पढ़ रहे हैं ना। अब इसको सपून या सकूल या सकिप नहीं पढ़ेंगे, आधा स पढ़ेंगे। अब यहाँ पर अगर हमने पूरा स पढ़ा है तो इसके बगल में एक वाउल लेटर आ रहा है, जैसे कि यू आ रहा है, आई आ रहा है, तो ये ध्यान रखना है। इस तरीके से आप अंतर कर सकते हैं इनमें। चलिए टी की तरफ चलते हैं। टी को ट भी प्रोनाउंस करेंगे और त भी प्रोनाउंस करेंगे। त प्रोनाउंस करेंगे हम हिंदी के नामों में, जैसे तृप्ति और तेजस, त पढ़ रहे हैं हम, तृप्ति और तेजस नहीं पढ़ सकते। इंग्लिश के नामों में हम टी को ट पढ़ेंगे, जैसे टेस्ट हो गया, टेबल हो गया, टॉल हो गया। तो इस तरीके से ये टी का साउंड है इंग्लिश में ट और हिंदी के नामों के लिए त हो गया। फिर यू को देखें, यू को पहले यू, यूनियन, म्यूजिक, यूनिट, तो इनमें तो हम यू को यू पढ़ रहे हैं। चलिए अब ऊ के रूप में ग्रुप, पुल और पुट, तो यहाँ पर ऊ के रूप में पढ़ रहे हैं ग्रुप, पुल और पुट, इस तरीके से प्रैक्टिस कर लें। अब अ के रूप में कब, कट और मग, सिंपल सी जो तीन लेटर्स की शॉर्ट स्पेलिंग्स है वहाँ पर यू को अ पढ़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पुट में ऐसा नहीं है, इसको पट नहीं पढ़ रहे हैं। तो काफ़ी सारे अपवाद और एक्सेप्शंस होती है रूल्स में, तो उनको भी आपको फॉलो करना पड़ता है, अलग से प्रैक्टिस करनी पड़ती है। चलिए वी को व, अब क्यों पढ़ते हैं क्यों नहीं पढ़ते, बस ऐसा ही पढ़ते हैं, इसको पुट को पुट ही पढ़ेंगे, पट नहीं पढ़ेंगे। अब देखें वी को व पढ़ेंगे, वैन, ठीक है, वी को वैन, प्रोनाउंसिएशन में ध्यान रखें, प्रोनाउंसिएशन इसका विलेज हो रहा है। अब डब्ल्यू को भी व के रूप में प्रोनाउंस कर रहे हैं, लेकिन व का साउंड दे रहा है, जैसे वॉट के, इसको वॉट पढ़ रहे हैं, इसको वाट करके या वाट करके नहीं पढ़ रहे हैं, मतलब वी वाला साउंड नहीं दे रहा है, ये वो वाला साउंड दे रहा है, डब्लू जो है। तो वॉट, विद और वेयर, तो वी और डब्लू में डिफरेंस है। अगर आप इसको सही तरीके से खुद से प्रोनाउंस करेंगे, अगर करेक्ट प्रोनाउंस करेंगे तो डिफरेंस, जो डिफरेंस है ना, अंतर है, वो आपको समझ में आ जाएगा, वॉट, विद और वेयर, ठीक है। फिर देखें ये वो वाली फीलिंग देता है, वो साउंड वाली। चलिए एक्स को जो है एक्स और ज के रूप में, जैसे एक्स रे, वैक्स और टेक्स, तो यहाँ पर तो एक्स को एक्स पढ़ दिया, लेकिन बहुत कम स्पेलिंग्स होती है वहाँ पर ज पढ़ते हैं, जैसे जाइलोफोन, जीरोक्स, रेयर सी स्पेलिंग होती है, बहुत कम होती है, ठीक है। यहाँ पर एक्स और ज साउंड हो गया। वाई का साउंड देखें, य, यहाँ पर वाई जैसे मैंने बताया वाउल लेटर भी है, वाउल्स में भी आ जाता है और कंसोनेंट्स में भी आ जाता है इसका यूज़। तो सबसे पहले य जो एक साउंड दे रहा है कॉन्सोनेंट का, यस और यस्टरडे, यस और यस्टरडे। अब इनमें देखें आप, वाई जो है एक वाउल लेटर की जैसे काम कर रहा है, यहाँ पर ई छोटी या बड़ी के रूप में साउंड आएगा इसका। जैसे यहाँ पर देखिए जेली, हीली, लेजी, लिली, तो ई के रूप में आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आई के रूप में आ रहा है, ये जो है ना आई, ये वाले रूप में भी आ रहा है। जैसे हम इसको ट्री, शी, फ्ली, क्री नहीं पढ़ेंगे, जैसे यहाँ पर हमने ई पढ़ा ना, वैसे हम इसको ट्राई, शाई, फ्लाई, क्राई इस तरीके से प्रोनाउंस करेंगे। तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसको भी मैंने डिटेल में आपको बताया है। वाई से रिलेटेड जितनी भी स्पेलिंग्स है, बहुत सारे स्पेलिंग्स के साथ प्रैक्टिस सेशन दिया है, रूल्स के साथ भी दिया है। चलिए जेड का उच्चारण ज है, जिप, जूम, जू, जेब्रा, ज करके है, सिंपल सा आपने ज पढ़ गया। इसको अब जिप, जूम, जू या जेब्रा या इसको जिब्रा या जेब्रा दोनों तरीके से पढ़ते हैं, तो ऐसे नहीं पढ़ेंगे जिप, जिप या जूम या जू, इस तरीके ज पढ़ेंगे, जिप, जूम, जू, जिब्रा या फिर जेब्रा। तो इस तरीके से आप हर एक लेटर का प्रोनाउंसिएशन उच्चारण देख सकते हैं। रूल्स अगर आपको देखने हैं तो ये क्लास कंप्लीट होते ही आपको रूल्स भी मिल जाएंगे, रूल्स वाले क्लासेस भी आपको मिल जाएगी। उनको एक एक करके देखकर डिटेल में बिल्कुल बारीकी से रूल्स सीख सकते हैं। अगर प्रैक्टिस सेशन चाहिए काफ़ी सारी स्पेलिंग्स के साथ, हिंदी अर्थ के साथ, वो भी मैंने दी है किस तरीके से जो कंबाइंड लेटर्स आ जाते हैं वो उनको कैसे पढ़ेंगे, उनके रूल्स मैंने बताए हैं। जितने भी वाउल लेटर्स हैं ना, दो दो वाउल लेटर एक साथ आ जाते हैं तो उनका पेयर जो है वो क्या साउंड देगा, किस तरीके से हम प्रोनाउंस करेंगे, कितने रूल्स बनते हैं, कितने एक्सेप्शन हैं, वो कंप्लीट बताइए। बाकी आप इस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये भी बहुत ईजी तरीका है इंग्लिश को पढ़ने और लिखने का। कॉन्सोनेंट ब्लैंड वर्ड लिस्ट, तो यहाँ पर मैं बताने वाली हूँ कि दो कॉन्सोनेंट लेटर्स मिलकर जब एक साउंड प्रोड्यूस करते हैं, उनको ब्लेंड कर दिया जाता है, मिला दिया जाता है, मिक्स कर दिया जाता है, तो उनका उच्चारण यहाँ पर सीखेंगे। जैसे बी और एल को अगर मिक्स कर देते हैं तो उच्चारण होगा ब्ल, इसको पढ़ेंगे ब्ल। सी एल, सी और एल को साथ में कंबाइन कर दिया, जोड़ दिया तो क्ल पढ़ा जाएगा। सिंगल क ल करके नहीं, यानी कि ये बी हो गया, ये सी, ये जो पहला लेटर इसको आधे रूप में पढ़ा जाएगा। एफ एल को मिक्स किया तो फ्ल बन गया, जी और एल को मिक्स किया तो ग्ल, पी एल को पढ़ेंगे प्ल, एस एल को स्ल, एस सी को स्क, एस के को भी स्क, एस एम को भी स्म, एस एन को भी स्न, एस पी को स्प, एस टी स्ट, बी आर ब्र, सी आर क्र, डी आर को ड्र, एफ आर फ्र, जी आर ग्र, पी आर को पढ़ेंगे प्र और टी आर को ट्र। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो कॉन्सोनेंट एक साथ में है और किस तरीके से वो एक साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो कंप्लीट यहाँ पर इन शब्दों की लिस्ट होगी। मीन्स ये जो ब्लैंड वर्ड, ब्लैंड लेटर्स होंगे मिक्स करके इनका जो साउंड हो, साउंड आएगा वो वाली स्पेलिंग्स यहाँ पर उनकी प्रैक्टिस आप यहाँ पर करने वाले हैं। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले है बी एल और ये है एस एल। तो सबसे पहले देखिए बी एल, इसको पढ़ेंगे ब्ल। क्या प्रोनाउंस करेंगे? ब्ल। जैसे कि यहाँ पर है बी एल ब्ल एक ब्लैक। यहाँ पर उच्चारण भी दे रखा है हिंदी में, ताकि जब भी आप पढ़ें तो प्रोनाउंसिएशन उच्चारण में आपको हेल्प मिल जाए। यहाँ पर है ब्लैंकेट, क्या है? बी एल को ब्ल, ए एन एन और केट, ब्लैंकेट। फिर है ब्ल आइंड, ब्लाइंड, यह है इसका उच्चारण हिंदी में। फिर यहाँ पर है ब्लो, क्या है? बी एल को ब्ल और ओ डब्ल्यू ओ ब्लो, ब्ल, बी एल को ब्ल और यहाँ पर ऊ करके इस यू का उच्चारण हो रहा है ब्लू, इसको पढ़ेंगे ब्लू। फिर यहाँ पर है ब्ल ऑक, ब्लॉक, क्या है? ब्ल ऑक ब्लॉक। ब्ल अड ब्लड, यानी डबल ओ को अ प्रोनाउंस करेंगे और डी को ड, ब्लड। तो इस तरीके से ये बी एल, बी और एल को अगर कंबाइंड कर देंगे तो किस तरीके से उच्चारण होगा, तो इस वर्ड लिस्ट की आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और उच्चारण भी याद रख सकते हैं। अब यहाँ पर है एस एल, इसको पढ़ेंगे स्ल। क्या पढ़ेंगे? स्ल। एस और एल दोनों ही कॉन्सोनेंट लेटर्स हैं। यहाँ पर जितने भी है, जितने भी लेटर्स ब्लेंड किए गए हैं, मिक्स किए गए हैं, दोनों ही कॉन्सोनेंट है, यानी कि व्यंजन है। एस एल को पढ़ा स्ल, स्ल ई स्लीप, यहाँ पर डबल ई का उच्चारण बड़ी ई के रूप में होगा। एस एल को स्ल और पी को प, स्लीप। यहाँ पर डबल ई को बड़ी ई के रूप में और एस एल को स्ल, स्लीट।
फिर ये है स्लीव, क्या है? स्लीव, वी को व, स्लीव। स्लिप, क्या है? स्लिप। यहाँ पर आई जो है इसका उच्चारण छोटी ई के रूप में, इसका उच्चारण छोटा उच्चारण हो रहा है, छोटी ई का साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। फिर ये है स्लिप के बाद में है स्लो, ओ डब्ल्यू को ओ पढ़ेंगे, एस एल को स्ल, स्लो। फिर यहाँ पर है आगे स्लाइम, क्या है? स्ल आइम, स्लाइम, स्ल आइस, स्लाइस। तो इस तरीके से देखा कि ये बी एल और एस एल का कॉम्बिनेशन और इस कॉम्बिनेशन की वर्ड लिस्ट जिसकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसको याद रख सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे है सी एल और एफ एल का कॉम्बिनेशन। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं सी एल। सी एल को क्ल करके प्रोनाउंस किया, सी एल का उच्चारण क्ल, क्लब, जैसे कि इसमें है क्लब, और हिंदी में उच्चारण दे रखा है ताकि इससे आपको थोड़ी हेल्प मिल जाए। फिर यहाँ पर है क्ल आउन, क्लाउन, क्ल ईन, क्लीन। अब इसको कलर नहीं बोलें, बोलेंगे, क्ल बोलेंगे, आधा क इसका उच्चारण होगा, यानी आधे क के रूप में। क्लब, क्लाउन, क्लीन। फिर ये है क्लाउड, क्या है? क्लाउड, क्लिप। नेक्स्ट है क्लो, क्या है? क्लो। इसको क्ला करके ना पढ़े, ये ए डब्ल्यू का जो उच्चारण है औ करके है, क्लो। फिर है क्ल ओक, क्लोक, क्या है? क्लोक। क्ल इक, क्लिक, क्लिक। तो यहाँ पर सी एल का कॉम्बिनेशन हो गया। अब चलते हैं एफ एल का उच्चारण देखें, फ्ल होगा, एफ एल फ्ल, फ्ल एग फ्लैग, क्या है? फ्ल एग फ्लैग, फ्ल एम फ्लेम, फ्ल ऐश फ्लैश, फ्ल एट फ्लैट, फ्ल आई फ्लाई। वाई को आई प्रोनाउंस कर रहे हैं, वाई का उच्चारण आई। फ्ल ऐप फ्लैप, फ्ल इप फ्लिप। नेक्स्ट चलते हैं हम एस सी का कॉम्बिनेशन क्या है? एस सी का कॉम्बिनेशन इसको प्रोनाउंस करेंगे स्क, स्क आधा स और सी को क, स्क। और एस के है, इसको भी आप स्क करके ही प्रोनाउंस करेंगे। एस सी को भी स्क पढ़ते हैं, एस के को भी स्क। जैसे यहाँ पर है एस सी स्क एल स्केल, स्क आर स्कार, स्क फिर और स्कोर, स्कोर, स्कार्फ, स्क आर्फ स्कार्फ, स्क। यहाँ पर स्कूल, ये जो एच है ये साइलेंट है, स्कूल।
नेक्स्ट देखें एस सी को स्क, एस के को भी स्क, स्क एट, स्केट, स्क और ये आई लास्ट में वाई है, इसको आई प्रोनाउंस करेंगे। अब पता कैसे चलेगा कहाँ पर एस सी लिखें और कहाँ पर एस के लिखें, तो इसके लिए थोड़ी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि जब स्केल की स्पेलिंग लिखेंगे तो यहाँ पर एस और के नहीं लिख सकते क्योंकि स्केल की स्पेलिंग में सी आता है। थोड़ी आपको स्पेलिंग्स की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि कहाँ पर हम एस सी लिख रहे हैं और कहाँ पर हम एस के लिख रहे हैं। फिर यहाँ पर देखिए स्कल हो गया, skull, skip, skirt, skip, skirt. Next combination है स्म का, एस एम का स्म। देखें स्म ऑल स्मॉल, एस एम को स्म, स्मॉल, स्म आर्ट, स्मार्ट। फिर है स्मैश, इसको स्मैश नहीं पढ़ेंगे, स्मैश पढ़ेंगे, यहाँ पर उच्चारण लिखा हुआ है स्मैश। स्मेल क्या है? स्मेल, एस एम को स्मो, स्मोक और smile, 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 smoke, smell, smash, smart और स्मॉल। फिर यहाँ पर है एस एन, इसको पढ़ेंगे स्न, आधा स और न। ये है स्नोर, क्या है? स्न और स्नोर। स्न एल स्नेल, स्न ओ स्नो, स्न इप स्निप। यहाँ पर इसको स्निप, आई को ई पढ़ेंगे छोटी ई के रूप में, यहाँ पर स्नीप नहीं पढ़ेंगे, स्निप पढ़ेंगे। फिर ये है स्नेक, क्या है? स्नेक। तो एस एम को स्म और एस एन के कॉम्बिनेशन को स्न पढ़ेंगे। नेक्स्ट देखें यहाँ पर एस पी स्प, एस पी को पढ़ेंगे स्प आधा स और पी को प, जैसे स्पाई, एस पी को स्प और वाई है लास्ट में, इसको आई पढ़ा जाता है, स्पाई। स्पॉट, क्या पढ़ेंगे? स्पॉट, स्प और ये जो आई है बीच में इसको आई पढ़ा जाएगा, स्पाइडर, क्या है? स्पाइडर। फिर है स्प, एस पी को स्प, एस, स्पेस। फिर है स्पिल, क्या है? स्पिल, स्प एल स्पिल, स्प इन स्पिन, स्पॉन्ज, स्पॉन्ज। जी ई है इसको ज प्रोनाउंस करेंगे और एन जो है इसको आधे न के रूप में प्रोनाउंस किया जा रहा है और ओ को औ करके। नेक्स्ट देखिए डी आर का उच्चारण है ड्र, डी आर को ड्र पढ़ेंगे, ड्र आई ड्राई, ड्र अम ड्रम, ड्र ऑप ड्रॉप। ड्रॉप के बाद में है drip, D R I P drip, D R को ड्र, ड्रिप, ड्र इल ड्रिल और ड्र इंक ड्रिंक, ड्र एस ड्रेस।
तो इस तरीके से कॉम्बिनेशन हो गया एस पी का स्प और डी आर का ड्र। तो ये कोई रूल नहीं है, बस दो लेटर्स को जो ब्लेंड करके जो उच्चारण होता है वो यहाँ पर मैं जो है एक तरीका बता रही हूँ जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इंग्लिश के शब्दों को, इंग्लिश के वर्ड्स और स्पेलिंग्स को पढ़ने की और लिखने की। चलिए नेक्स्ट कॉम्बिनेशन है एस टी का। एस टी को स्ट पढ़ेंगे, एस टी को स्ट पढ़ेंगे, बी आर को ब्र पढ़ेंगे। बस इनकी प्रैक्टिस करनी पड़ती है कि दो कॉन्सोनेंट लेटर्स को जब मिक्स कर दिया जाता है तो क्या साउंड निकल कर आता है और उसका क्या उच्चारण होता है, तो उसके अनुसार आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए स्ट हो गया स्टार, क्या है स्टार, स्टीम, एस टी को स्ट, स्टीम, स्टेम। अब इसको स्टेम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे स्टेम, यानी ये जो ई ए है ना इसको बड़ी ई के रूप में प्रोनाउंस किया जा रहा है और ये जो ई है ना इसको ए के रूप में प्रोनाउंस किया जा रहा है। तो ये कैसे पता चलेगा, ये प्रैक्टिस से पता चल जाएगा। स्ट एक स्टिक हो गया, फिर है स्टॉर्म, क्या है स्टॉर्म, स्ट ऊल स्टूल, ये डबल ओ है इसको बड़े ऊ के रूप में प्रोनाउंस किया है। स्टेबल, क्या है स्टेबल। नेक्स्ट देखिए बी आर, इसको पढ़ेंगे ब्र, क्या पढ़ेंगे ब्र, ब्र अश, ब्रश, ब्रूम, डबल ओ को बड़े ऊ के रूप में ब्रूम, ब्र आउन ब्राउन। ये जो ओ डब्ल्यू है इसका उच्चारण आउ करके हो रहा है। ब्र एड ब्रेड, क्या है ब्रेड, एक ब्रेड होता है वो अलग है, ये ब्रेड है, क्या है ब्रेड। तो ब्रेड की स्पेलिंग अलग होगी, ये ब्रेड है। बी आर को ब्र एन ब्रेन, ब्र एक ब्रिक, ब्र एज ब्रिज, ब्र एज ब्रिज। तो इस तरीके से बी आर को पढ़ा ब्र और एस टी को पढ़ा स्ट। नेक्स्ट देखें यहाँ पर सी आर के कॉम्बिनेशन को। सी आर को पढ़ेंगे क्र, जैसे क्र आउन क्राउन, क्र ओ क्रो, ओ डब्ल्यू को ओ, क्र एक क्रैक, सी के को क। फिर यहाँ पर है क्र एब क्रैब, बी को ब, क्र, यहाँ पर क्र, फिर ए डिट क्रेडिट, क्या है क्रेडिट, ई जो है ना इसको ए के रूप में प्रोनाउंस किया जा रहा है। फिर है क्र ऑस क्रॉस, ये है क्रोकोडाइल, क्या है क्रोकोडाइल, यहाँ पर सी आर को क्र पढ़ा, क्रोकोडाइल। तो बड़ी स्पेलिंग है, उसको तोड़कर ही पढ़ सकते हैं, ब्रेक कर कर, और उसको ब्रेक कर कर ही, तोड़ कर ही आप लिख सकते हैं इंग्लिश के जो स्पेलिंग्स हैं उनको। फिर देखें एफ आर को फ्र पढ़ेंगे, एफ आर फ्र और लास्ट में वाई है उसको आई प्रोनाउंस करेंगे, फ्राई, फ्र ऊट फ्रूट, क्या है फ्रूट। फिर है फ्र एम फ्रेम, फ्र एज फ्रिज।
फ्रिज। फिर है फ्रेंड, क्या है? एफ आर को फ्र एंड, फ्रेंड, फ्र ऑग, फ्रॉग। तो frog, friend, fridge, frame, fruit, fry. तो एफ आर का उच्चारण फ्र, सी आर का उच्चारण क्र। नेक्स्ट देखें जी आर का उच्चारण, जी आर को कंबाइन किया दोनों कॉन्सोनेंट को, दोनों व्यंजनों को, तो ग्र उच्चारण हुआ इसका, ग्र इन ग्रीन, ग्र आस ग्रास, ग्र एप्स ग्रेप्स, ग्र एड ग्रेड। तो ग्रीन, ग्रास, ग्रेप्स, ग्रेड। तो जी आर का उच्चारण ग्र। फिर पी आर को पढ़ा प्र, यहाँ पर ए वाई जो है इसका उच्चारण ए होता है, तो पी आर को प्र, प्रे बन गया। क्या बना? प्रे। प्र आइस, प्राइस और प्राइज दोनों के उच्चारण, यहाँ पर पी आर का तो प्र हो रहा है, लेकिन प्राइस और प्राइज, जेड और यहाँ पर सी का उच्चारण देख रहे हैं, उच्चारण हिंदी में देख सकते हैं और इसके अनुसार ही प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट लास्ट है ये प्र इंट, क्या है? प्र इंट प्रिंट, तो पी आर का उच्चारण प्र, तो जी आर को ग्र, पी आर को प्र। तो क्या कर सकते हैं, ये जो है ये बिना रूल के है, ये तरीका यहाँ पर मैंने बताया इनको पढ़ने का। तो आप यही कर सकते हैं कि इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, जितने भी वर्ड लिस्ट यहाँ पर मैंने बताई है, एक दो बार जब प्रैक्टिस कर लेते हैं तो उच्चारण में आपको हेल्प मिल जाती है, उच्चारण आपको याद रह जाता है कि ये सारे कॉम्बिनेशन इनको क्या प्रोनाउंस करेंगे। अगर आप एक बिगनर हैं, शुरुआत से इंग्लिश को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो इस तरीके से पढ़ने, इस तरीके से आप पढ़ने की कोशिश कर सकते हैं। तो, तो यहाँ पर कुछ ऐसे स्पेलिंग्स होती है, उनमें कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं या फिर लेटर्स होते हैं जो कि वन साउंड क्रिएट करते हैं। स्पेलिंग डिफरेंट होती है लेकिन साउंड उनका एक सा होता है, एक जैसा होता है। जैसे कि E R, U R, I R, O R, E A R, इन सभी में स्पेलिंग में अलग-अलग तरीके से आएंगे, स्पेलिंग भी अलग है, दोनों दो दो लेटर्स है या तीन लेटर्स है जैसे यहाँ पर, तो तीनों ही अलग है या दोनों ही अलग है लेटर, लेकिन साउंड क्या है सभी का अर करके या फिर कहीं कहीं पर अ साउंड भी आता है, अर करके इनका साउंड प्रोड्यूस होता है। तो ऐसे ही कुछ स्पेलिंग्स हैं जिनको पढ़कर आप इंग्लिश पढ़ने की प्रैक्टिस कर सकते हैं। सेम साउंड होगा इनका, लेकिन स्पेलिंग जो होगी वो डिफरेंट होगी। तो सेम साउंड वर्ड लिस्ट है आपके लिए यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए। तो चलिए, तो प्रोनाउंसिएशन उच्चारण बताती रहूँगी और धीरे-धीरे इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले है आई आर. अगर किसी स्पेलिंग में जैसे आई आर आएगा तो उसको हम अर करके या किसी किसी स्पेलिंग में अ करके भी साउंड आएगा आई आर का। जैसे कि यहाँ पर है डी, तो इसको ड, अ और ट, डर्ट, डर्ट। तो यहाँ पर अ साउंड क्रिएट हो रहा है, क्या हो रहा है? अ साउंड, तो डर्ट। फिर यहाँ पर है टी एच, थ अ स्टी, एस टी को, ये जो एस और टी है इसको स्ट और वाई को ई, थर्स्टी। क्या है? थर्स्टी। तो यहाँ पर भी अ साउंड प्रोड्यूस हो रहा है या थर्स्टी, आधा आधे र के रूप में भी आप प्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी अ और र, आधा र, मतलब सॉफ्ट साउंड, इसका हल्का सा साउंड आपको देना है, थर्स्टी। फिर आगे है स, एस को स और अर, सर। स्क, एस और के का साउंड स्क, अ और ट, स्कर्ट, स्कर्ट। फिर यहाँ पर है स्ट, स्ट अर, स्टर या फिर स्ट, स्ट। तो अर या अ, जैसे मैंने बताया कि अर या फिर अ, दोनों ही ठीक है। फिर यहाँ पर है स्ट, फिर ये है फर्स्ट, क्या है? फ, एफ को फ, अ, स्ट, फर्स्ट, फर्स्ट। तो यहाँ पर भी अ साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। हम र साउंड अगर प्रोनाउंस करेंगे तो इसका जो प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण है वो गलत साउंड करेगा। जैसे फर्स्ट बोलते हैं, फर्स्ट, अ र दोनों को ही पूरा पूरा, यानी र का साउंड भी पूरा आएगा। तो र को अगर आप साइलेंट रखते हैं, र का जो साउंड है वो भी करेक्ट है, या फिर आधे र के रूप में प्रोनाउंस कर सकते हैं। फर्स्ट, स्टर का मतलब होता है हिलाना। फिर यहाँ पर है जैसे कि आ, पानी को हिलाना, स्टर करना। फिर यहाँ पर है थ, टी एच को थ, अ, ड, थर्ड। क्या है? थर्ड, यानी र का हल्का सा साउंड प्रोनाउंस हो रहा है, थर्ड। फिर यहाँ पर है ग, जी ग अ ल, गर्ल। क्या है? गर्ल, गर्ल या फिर गर्ल, यानी आधा र का साउंड प्रोड्यूस हो भी रहा है और नहीं भी, तो दोनों तरीके से ठीक है। फिर यहाँ पर है टी एच को थ, अ, टी को ट और वाई को ई, टी, थर्टी। क्या है? थर्टी। नेक्स्ट देखें ई आर, ई आर यानी ये भी अर या फिर अ। तो मैंने बोला कि सभी में आप अ साउंड भी आपको सुनाई देगा, अर या फिर अ। ये जो र लिखा है ये र आधे र का है, ये आधा र ही साउंड करेगा, यानी र के नीचे इस तरीके से हलंत लगा, इसका मतलब ये पूरा र नहीं है, आधा र है, हाफ साउंड प्रोनाउंस होगा। तो ई आर भी अ और आई आर भी अ या फिर अर। चलिए स्पेलिंग्स देखें। ई आर वाली ह, एच को ह, अर, हर, क्या है? ह, अर, हर। फिर जे को ज, अम, यू, एम, दोनों को सा, साथ में कर दे तो अम, जम, पी को प और अर, जम्पर। क्या हो गया? जम्पर। फिर है र, आई लगा है तो ये री हो जाएगा, क्या होगा? री, री। फिर यहाँ पर है वी, री, यानी आई जो है दोनों तरफ क्या है? कॉन्सोनेंट है, जैसे मैंने बताया दोनों कॉन्सोनेंट के बीच में है तो आई का साउंड ई, री व, वी को व, ई आर को अर, तो रीवर। तो यहाँ पर रीवर, रीवर या रीवर, तो यहाँ पर अर करके साउंड प्रोनाउंस हो रहा है। फिर यहाँ है स्ल, क्या है? एस एल स्ल। तो एस और एल को हम अलग अलग प्रोनाउंस नहीं करेंगे, अलग अलग नहीं पढ़ेंगे, एस को स और एल को ल नहीं, एस और एल साथ में ही प्रोनाउंस होंगे कंबाइंड होकर। स्ल, तो स्ल ओ डब्ल्यू को व, स्लो व और ई आर को अर, स्लोअर, स्लोअर। फिर यहाँ है ल, ओ यू का यहाँ पर उच्चारण है आओ, लाउ, ल और आओ, लाउ, डी को ड, लाउ ड अर, लाउडर। फिर ये है फ, यहाँ पर अ है ना, ये इसको फा, ए को आ, फा स्ट। तो एस और टी इन दोनों को भी हम साथ में पढ़ेंगे, अलग-अलग नहीं प्रोनाउंस करेंगे। स्ट क्या पढ़ेंगे? स्ट, आधा स और टी को ट, स्टर, ई आर को अर, तो फास्टर, क्या है? फास्टर, अर करके साउंड प्रोनाउंस हो रहा है यहाँ पर भी। फिर है टी को ट पढ़ेंगे, अब यहाँ पर ओ पढ़ेंगे या ओ डब्ल्यू को साथ में पढ़ेंगे तो इसकी प्रैक्टिस करें। तो जैसे कि ट आ व, डब्ल्यू को व अर, टावर। अब इसको टावर पढ़ेंगे, टावर। ओ जो है आ का साउंड दे रहा है, तो कुछ कुछ स्पेलिंग्स में प्रैक्टिस करनी पड़ती है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो आपको प्रोनाउंसिएशन क्लियर होगा। फिर यहाँ पर है स्प, एस पी को स्प, आई स्पाई, डी को ड अर, स्पाइडर। क्या है? स्पाइडर। आई पढ़ा जा रहा है क्योंकि दो कॉन्सोनेंट के बीच में आई है। फिर यहाँ पर है डब्लू को व, और यहाँ पर ये जो ए है इसको अ करके प्रोनाउंस करेंगे, व और टी को ट, ई आर को अर, वाटर, वाटर। डब्लू ए को साथ में व करके पढ़ दे, तो यहाँ पर वाटर नहीं पढ़ेंगे, हम प्रोनाउंस करेंगे वाटर, ए का साउंड अ करके आएगा, वाटर। नेक्स्ट है यहाँ पर यू आर, यू आर का उच्चारण भी अर या फिर अ करके, जैसे कि यहाँ पर देखिए ब, बी को ब, अ और अर या फिर न, बर्न, बर्न, तो अर करके प्रोनाउंस कर दें, यू आर को अर। यहाँ पर है ट, अर और न, टर्न, टर्न। ल, अर और क, लर्क, लर्क। तो यहाँ पर तीनों स्पेलिंग में ही अर करके प्रोनाउंसिएशन हुआ है यू आर का। तो सभी में देखें सी को क, अर और ल, कर्ल। एस को स, अर और फ, सर्फ, सर्फ। तो इन यू आर में अर करके मोस्टली प्रोनाउंसिएशन हो रहा है। फिर यहाँ है बी को ब, अर, बर, ग, अर, बर्गर। क्या है? बर्गर, बर्गर। ह, अर और ट, हर्ट, हर्ट। तो यहाँ पर र का साउंड हाफ ही आ रहा है, आधा ही आ रहा है उच्चारण। फ, एफ को फ, अर, फर, क, अर और ल, कर्ल, कर्ल, कर्ल यहाँ पर भी है, सेम वही स्पेलिंग है। नेक्स्ट देखें ओ आर, ओ आर का उच्चारण भी सेम वही है, अर करके या फिर अ। तो यहाँ पर यू आर में सारी जो स्पेलिंग्स है उसमें अर प्रोनाउंसिएशन हुआ है। फिर यहाँ पर देखें व अर ड, अब कैसे पढ़ेंगे? वर्ड, वर्ड। तो आधा जो है र ही यहाँ पर प्रोनाउंस हो रहा है। अगर ये हम हिंदी में लिखें तो इस तरीके से होगा, यानी र साउंड ये ऊपर र जाता है तो आधा ही इसका उच्चारण होता है, वर्ड। अब ये है व अर और ये जो एल है इसको आधे ल के रूप में प्रोनाउंस करेंगे और डी को ड, वर्ल्ड, वर्ल्ड। यानी ये जो वर्ड लिखा है सेम यहाँ पर अगर आधा ल आ जाता है तो ये बन जाता है वर्ल्ड। वर्ड मतलब शब्द होता है और वर्ल्ड मतलब संसार होता है, विश्व होता है। तो दोनों के उच्चारण में भी फर्क है और स्पेलिंग में भी। नेक्स्ट देखें डब्लू को व अर अर म, वॉर्म, वॉर्म, वॉर्म करके इसको प्रोनाउंस कर देंगे, वॉर्म। फिर ये है व अर क, वर्क, वर्क। व अर और टी एच को थ, वर्थ, वर्थ। तो यहाँ पर भी ओ आर हो गया, अर करके उच्चारण, यू आर हो गया, ई आर या आई आर. फिर यहाँ पर देखिए कॉम्बिनेशन है ई ए आर, ई ए आर का कॉम्बिनेशन उच्चारण अर है। जैसे कि यहाँ पर देखें ई ए आर तीनों हैं, तीन लेटर्स है ना, अर और न, अर्न, अर्न का मतलब होता है कमाना। ये है स, एस को स, अर और सी एच को च, सर्च मतलब खोजना, ढूंढना। फिर यहाँ पर है पी को प, प अर ल, पर्ल, पर्ल का मतलब मोती, पर्ल। फिर यहाँ है अर, ई ए आर अर और एल वाई ली, अर्ली, अर्ली, अर्ली मतलब जल्दी।
अर्ली। फिर यहाँ है ह, अर और ड, हर्ड। हर्ड मतलब सुनना, सुना, हर्ड, एच को ह, अर और डी को ड, हर्ड। तो यहाँ पर ये जो सारी जो टेबल दे रखी है इसमें सेम साउंड वर्ड लिस्ट है, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है, जिसमें अगर आई आर आ जाए, ई ए आर आ जाए, यू आर का कॉम्बिनेशन, ओ आर का कॉम्बिनेशन, ई ए आर का कॉम्बिनेशन, तो अलग-अलग स्पेलिंग है लेकिन उच्चारण सभी का एक है। सभी का या तो अ साउंड प्रोड्यूस हो रहा है या फिर अर करके हो रहा है, जिसमें र जो है वो आधे र के रूप में उसका उच्चारण हो रहा है। तो इनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, विदाउट रूल इनकी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। नेक्स्ट देखें सिमिलर साउंड वाले, जैसे कि ए वाई का कॉम्बिनेशन और ए आई। अगर ए के साथ वाई लगा है, ए के साथ आई लगा है, तो इनका उच्चारण ए करके सेम ही हो जाएगा, दोनों का ही ए। जैसे कि ए वाई वाले स्पेलिंग्स देख सकते हैं, ब, ब ए, बे, ड ए, डे, म ए, मे। तो इनसे थोड़ी हेल्प मिल सकती है आपको पढ़ने में। र ए, रे, पी एल का साथ में उच्चारण होगा, पी एल का कंबाइंड, प्ल ए, प्ले, पले नहीं बोलेंगे, प और ल बोल दिया, पले नहीं, गलत हो जाएगा। अब यहाँ पर भी गरे नहीं बोलेंगे, गरे नहीं, जी आर का उच्चारण साथ में होगा, जी को पढ़ेंगे, जी और आर को साथ में पढ़ेंगे, ग्र, क्या प्रोनाउंस करेंगे, ग्र, तो ग्र ए, ग्रे। फिर यहाँ पर है डब्लू, डब्लू को पढ़ेंगे व, क्या प्रोनाउंस करेंगे, व ए, वे, स ए, से। तो यहाँ पर सभी के लास्ट में ए वाई है, उच्चारण सेम ए और ए आई का भी। तो मोस्टली ये ए आई जो है दो कॉन्सोनेंट लेटर्स के बीच में है, तो रूल के अनुसार भी है कि दो कॉन्सोनेंट के बीच में ए आई आ रहा है तो हम ए पढ़ेंगे, और ये लास्ट में ए वाई आ रहा है तो भी हम ए प्रोनाउंस कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए स्न, एस एन, एस और एन को भी हम अलग नहीं पढ़ेंगे, स्न पढ़ेंगे। स्न क्या प्रोनाउंस करेंगे, स्न, या फिर इसको आ, स्न पढ़ेंगे। आप ऐसे नहीं पढ़ दें कि स और न, स न नहीं, स्न ए ल स्नेल, स ए ल सेल, न ए ल नेल। तो यहाँ पर देख रहे हैं ये जो ए आई बीच में आ रहा है, दोनों तरफ ही, ये जैसे एन हो गया, एल हो गया, यहाँ पर एस हो गया, एल हो गया, दोनों तरफ ही कॉन्सोनेंट लेटर्स है। ए आई वैसे भी कंबाइंड होकर पढ़े जा रहे हैं, दोनों ही वाउल लेटर है। फिर देखें प ए ल पेल, र ए न रेन, ब्र बी आर। अब ये जो ब्र है इसको भी बर नहीं पढ़ेंगे, ब पढ़ दिया और आर को र, बर नहीं, साथ में पढ़ा जाएगा ब्र ए ड ब्रेड।
ब्रेड ट ए ल टेल, ट्र टी आर को भी साथ में पढ़ेंगे, आर के साथ लगकर देखें यहाँ पर अदर दूसरा जो पहले कॉन्सोनेंट आ रहा है तो साथ में पढ़ा जा रहा है ट्र ए न, ट्रेन। तो यहाँ पर देखा कि ए वाई और ए आई दोनों लेटर्स का कॉम्बिनेशन आ रहा है, अगर ए वाई का और ए आई का तो सेम ही है, ए उच्चारण है। नेक्स्ट देखें, अगर डबल ई होगा उसको भी ई पढ़ेंगे और ई ए होगा उसको भी ई पढ़ेंगे। ए भी पढ़ते हैं, ई ए को ए के रूप में भी प्रोनाउंस करते हैं, उसको हम नेक्स्ट कोई दूसरे अलग टेबल में हम उसको प्रैक्टिस करने वाले हैं। देखिए यहाँ पर डबल ई है तो ब ई बी फ ई ट फीट, साउंड जो है लॉन्ग रहेगा डबल ई का, यानी बी नहीं बोलेंगे, शॉर्ट नहीं बोलेंगे, बी शॉर्ट होगा तो बी ई बी होगा और ये बी है। फीट, फ ई ट फीट, स ई सी, क्या है स ई सी। फिर है जी आर, तो आर लगा है साथ में कॉम्बिनेशन है दोनों का, तो जी आर को ग्र ई न ग्रीन, एस एच को एस एच का साथ में ही कॉम्बिनेशन श ई प शीप, क्या है श ई प शीप। ट्व टी डब्ल्यू को भी साथ में ट्व ई ट ट्वीट, क्या है ट्वीट, इस तरीके से ट्वीट। तो यहाँ पर ये जो ट्व है, ये जो ट्व है ट्व, ये भी आधा ट और व, ट्व ट्व इस तरीके से है ट्वीट। नेक्स्ट देखें आधा ट है, ये जो टी है ना आधे ट के रूप में प्रोनाउंस हो रहा है, जैसे ये टी लिखा है आधा ट है। नेक्स्ट यहाँ पर ई ए का साउंड, ई ए को जैसे मैंने बताया है कि ए भी पढ़ते हैं, लेकिन ये कॉम्बिनेशन लॉन्ग ई का साउंड प्रोनाउंस कर रहा है, बड़ी ई के रूप में यहाँ पर ई ए को पढ़ा जा रहा है। देखें बीक, अब इसको ब ई क बीक, इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ती है, कोई रूल नहीं है कि ई ए को कब हम ए पढ़ें और कब हम बड़ी ई के रूप में प्रोनाउंस करें। र ई ड रीड, क्या है र ई ड रीड, तो जब भी रीड यानी पढ़ना होता है, स्पेलिंग लिखें तो डबल ई नहीं लगाएंगे, ई ए लिखेंगे। यहाँ पर है ई ए ई ट ईट, क्या है ईट, ब ई और स्ट, स्ट, यहाँ पर इसको भी स्ट पढ़ेंगे, आधे स के रूप में एस है स्ट, साथ में प्रोनाउंस करेंगे, सट नहीं स्ट। टी आर को भी साथ में पढ़ेंगे, ट्र ई ट ट्रीट, प ई और सी एच को साथ में पीच, क्या है पीच। तो इस तरीके से प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर टेबल दी गई है, जो बिल्कुल बिगनर है, बिल्कुल ज़ीरो लेवल से, स्टार्टिंग लेवल से एक एक शब्द को पढ़ना सीख रहे हैं, वो इन टेबल की हेल्प से प्रैक्टिस कर सकते हैं पढ़ने की। तो यहाँ पर इतने सारे प्रैक्टिस के लिए जितने भी वर्ड्स दे रखे हैं उन सभी की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये जो प्रोनाउंसिएशन है I R E R U R O R E A R, इनका प्रोनाउंसिएशन भी क्लियर हो जाएगा। सेम साउंड है, सेम साउंड है, लेकिन जो स्पेलिंग्स है वो अलग अलग है, उनके मीनिंग भी अलग अलग है, मतलब अलग अलग है। तो स्टार्टिंग से इस तरीके से पढ़ने की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज की प्रैक्टिस की क्लास में, प्रोनाउंसिएशन के उच्चारण की क्लास में बस इतना ही।